पावस्टार पवन सिंग का गाना आया नहीं कि उस पे चोरी का इलजाम लग गया जी हाँ ये बहुत पुरानी बात हो चुकी है कि पवन सिंग का कोई भी गाना आता है उसे फट से कह दिया जाता है कि चोरी का गाना है वैसे आपको बता दे बहुत ही कम समय में पवन सिंग के इस ट्रीजर ने बहुत ही धमाल काम किया है लोगों को ये बहुत पसंदा रहा है वैसे हमने आपको बहुत पहले ही कह दिया था कि गाना बड़े ही लार्ज पैमाने पर शूट किया गया है इसलिए ये बॉलिवुड जैसा लग सकता है पवन सिंग का पहला गाना भोचपुरी गाना होगा और उसके बाद जो गाना आएगा एक बॉलिवुड सौंग भी होगा आपको बता दें सलीम मर्चिन भी पवन सिंग से मिले है और उनके साथ जल्द ही एक सौंग करने के लिए उन्होंने रिक्वेस्ट तक की है जल्द ही उनके साथ आएगा पवन सिंग का एक और सौंग लेकिन उसके पहले पवन सिंग के कई भोचपुरी सौंग भी आएंगे लेकिन हम यहाँ आपको बता रहे थे कि पवन सिंग के गाने पर उनके पोस्टर पर चोरी का इलजाम लगा है और इनका जो ये चोरी का इलजाम लगा है इसे नेहा ककड के गाने से इंस्पायर बताया जा रहा है लेकिन इस गाने के जो राइटर है जो लिरिक्स राइटर है उनका कहना है कि ये गाना बिल्कुल फ्रेश है किसी भी गाने से कौपी नहीं किया गया है और जो लोग ऐसी ख खबरे फैला रहे हैं वो बस इस गाने को गिराना चाहते हैं लेकिन इस बार जनता ऐसे मूड में नहीं हैं तो क्या कहेंगे आप हमारे इस रिपोर्ट के बारे में और पवन सिंग के इस सौंग के बारे में कि क्या ये कौपी सौंग है और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब क करना बिलकुल ना भूलिये